वो नेशनल लेवरेज बेरोजगारी का है वो लगबग 7% है और बिहार का वहीं पर आप बेरोजगारी का देखेंगे प्रतिसात लगबग 13 पॉइंट से कुछ देखिया जहां तक गठबंधन की बात है वो मित्र दलों में हमेशा मिलना जुलना लगा रहता है उसनाते मिल र बिहार में स्थानिय निकाई के चुनाफ को लेकर एक बर सरगर्मिया फिर से तेज हो गई है क्योंकि देखिये राजद के द्वारा महागडवधन का प्रेस कॉन्फरेंस बुलाए गया है लेकिन राजद जो कह रही है कि तमाम जो पार्टी है वो आईगी लेकिन कॉंग्र बिहार गए इतना ही नहीं वो राजद को लगतार ये जो बाते हैं उससे कहते हैं कि द्वातों को लेकर ये भी कह रही है कि जेद्यों और बीजेपी को बिहार में बढ़ाने में सबसे बड़ा योगदान ज सर कॉंग्रेस वाप पर लगातार आरोप लगा रही है अब यह भी कह रही है कि आप बी टीम बन गए हैं जेदियों और बीजेपी की देखिए इस सब बात हो में कहीं कोई सचाई नहीं है जहां तक गठ बंधन की बात है वो मित्र दलों में हमेशा मिलना जूलना लगा रहता है उस नाते मिल रहे हैं तो कोई बड़ी बात भी नहीं है इसमें अब जहां रख रही आपकी महा गठ बंधन की करें कि अपचारिक बैठक बुलाई गई है तो ऐसा कोई बात नहीं है अगर अपचारिक बैठक महां गटबंधन के बुलाई जाएगी तो निश्चीत रूप से उसमें कॉंग्रेस को भी इंविटिसन जाएगा और भी जो हमारे बामपंथी जो संगठन के लोग है उनको भी जाएगा लेकिन वैसा कुछ नहीं है अब रही गठबंधन के कुछ घटक हैं जो अपने नेताओं से बराबर संपर करते हैं कुछ राय विचार के लिए कुछ से राय मसविरा के लिए उसी करम में अगर जगतावावू कुछ लो कि यह आरूप यह तोहमत लगाना रास्तिय जनताजल पर कॉंग्रेस को सुवा नहीं देती हैं कॉंग्रेस बराबर पिछला जो में चुना हुआ उसमें हम लोग से अधिक संख्याय में उन्होंने सीटे ली जिसका परिणाम हुआ कि आज हम लोग सत्ता से त्वा बाहर रह लेकिन उसे परिणाम के बाद भेगर कॉंग्रेस इस बात को महसूस नहीं करती है कि जहां जहां कॉंग्रेस कमजोर है वहां वहां गठ बंधन के जो उसके घटक हैं चत्रिये पार्टियां हैं उनके साथ कॉंग्रेस को सम्झावता करना पड़ेगा अगर बीजेपी को बीजेश को साथ आपको कमपलेक्स है पर आपको दिक्कत है तो फिर आप vessels को मदब कर रहें खाल्पा को या जो संप्रदाइक सकतिया है उसको हम लोग नहीं कर रहे हैं अब उस चुनाव में जो मत आये उसे उनकोеле उस्के बाद उनको समझना क्या चीए ताकि राजद कितन पानी में हैं और हम कितने पानी में हैं जब हमारी आवकाल को नहीं समझ लें उनकी हैं तो फिर गठबंधन कैसे चलेगा गठबंधन तो दुनों को मौसूस करना पड़ेगा कि उनकी भी सकती है यहां नितित्व हमारा चलेगा ताकतवर जादें अभी भी बिहार के अंदर तक नहीं होगा तब तक चृटे से का sate rb आर्रबी न्टी पीची के जो चात्र है वह हंगामग कर रहे हैं लेकिन उनपर लाठी चार्ज रही है तो कहीं पर आशु गैस के गोले दागे जा रहे हैं कि अगर चात्रों पर युवाओं पर इस तरीके का अगर लाठी चार्ज होगा तो क्या प्रभाब परेगा सरकार इसकी जिमेदार है इसके लिए और नितीश कुमार जी के राज में बेरोजगारी बिहार के अंदर इस तरह से बढ़ गई है कि जो नेशनल लेवरेज बेरोजगारी का है वो लगबग 7% है और बिहार का वहीं पर आप बेरोजगारी का देखेंगे प्रतिसाथ लगबग 13 points से कुछ दिखेंगे यानि करीप दूगना है तो दूगना बिहार के अंदर बेरोजगारी का आलम है और नितीश कुमार जी वेकें में होते हैं अभी भी कितने नियालों में मुकदमें लंबीत हैं कई वर्सों में लिखा जाता है कि नोट सो टेबूल पाउंड है इस तरह के बिरोजगारों के प्रती नौजवानों के प्रती नितीश सरकार की रवया सुरू से ही खराब रही है और आज जब इस कदर पहु सकती का प्रयोग करेंगे तेनेसी तुरूप से पूरा विहार जो है एक बार फिर जल जाएगा और नितीश कुमार के लिए किसी भी सरकार के लिए घाता को यानि राज़त इनके समर्थन में है इस तरह का विरोजगारों के समर्थन में आज से नहीं हमारे नेता अजर निय साथ है और इस पर नावजवानोंने जो कमर कसा है इस सरकार को बदलने के लिए यह जो खामिया हैं रेक्रीटमेंट बोर्ड में जैनसी में सरकार में इस पर प्रहार कर रहे है लगातार छात्र नौजवान उसके समर्थन में राश्टिय जनतादल पूरे मुस्टाहडिये से खड़ी है यह थे हमारे साथ राम बली चनलवंसी जी जोने साफ तोर पर कहा है कि कॉंग्रेस और हमारा गड़ बंधन है हो सकता है कि प्रदेश अध्यक जगदनान सिंग ने ऐसी मुलाकात के लिए बुलाया हो इस पर कोई राजनेतिक रूप नहीं देना चाहिए इतना ही नहीं उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से चात्रों पर लाठी चार्ज हो रही है मैं उसके विरोध में हूँ और राजद और तमाम जो राजद के नेता है वो चात्रों के साथ खड़े है फिलाल खौर में सिफित नहीं आप हमारे साथ बने रहे हैं और देखते रहें डी टीवी भारत हमस्कार